Hello Everyone, आज हम डिस्कस करेंगे UP PGT Previous Year Question Paper के बारे में। आज हम जो पेपर लिए हैं वो आपका UP PGT 2016 का पेपर है, जो अभी लेटेस्ट आया था। तो UP PGT 2016 में जो भी एग्ज़ाम हुआ था उसमें जो क्वेश्चन आए थे टोटल वो 125 थे और जो क्वेश्चन के मार्क्स थे वो 425 मार्क्स थे, यानी 125 क्वेश्चन था आपका और जो टोटल मार्क्स थे वो 425 थे, यानी 425 था। और जो भी ड्यूरेशन मिला था समय का वो कितना मिला था, 2 आवर्स मिले थे। ये अभी लेटेस्ट पेपर्स की बात कर रहे हैं, दो हज़ार सोलह में हुआ था। अब हम वन बाई वन करके क्वेश्चन देखेंगे कि किस अकॉर्डिंग जो क्वेश्चन आए थे दो टू थाउजेंड सिक्सटीन में वो कैसे आए थे। तो फर्स्ट क्वेश्चन है which is following is not an electrophile, यानी पहला क्वेश्चन इलेक्ट्रोफाइल और न्यूक्लियोफाइल से मिला है। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि आने वाले समय में हम यूपी पीजीटी से संबंधित सारे सीरीज स्टार्ट करेंगे। उसमें वन बाय वन करके जितने भी चैप्टर मैंने सिलेबस में डिस्कस किया है उन सब के बारे में स्टडी करेंगे। फर्स्ट क्वेश्चन है following is not an electrophile, यानी पहला क्वेश्चन आपको मिला है इलेक्ट्रोफाइल और न्यूक्लियोफाइल से कैसे किसे डिसाइड करते हैं। सेकेंड क्वेश्चन है heat exchange at constant volume is equal to which of these. Next question है basicity of orthophosphoric acid. Next question है which of following is synthesized by sun rays. Next question है for a first order reaction the time required to complete 75%। Next है element of which following pairs do not belong to same periodic block. Next question है salicylic acid react with acetic anhydride to form which of the following. Next question है which of the following carbonium ion in the following is. Next है the anodic oxidation in the electrolysis is ice cold H two S O four. Next question है which of the following is IUPAC nomenclature, यानी स्पायरो कंपाउंड का नामनक्लेचर है। टोटली मैंने यहाँ पे 10 क्वेश्चन लिया है। आने वाले सीरीज में हम इसके सोल्यूशन भी देंगे, बताएंगे कि कैसे। अभी हम सिर्फ आपको क्वेश्चन दिखा रहे हैं कि जो क्वेश्चन का लेवल है वो किस टाइप का है। आप देखेंगे पेपर्स तो अंदाज़ा लगा ले जाएंगे कि आपने ये इंटरमीडिएट और ग्रेजुएशन में पढ़ा हुआ है। अगर आपका इंटरमीडिएट और ग्रेजुएशन काफ़ी अच्छे से तैयार है तो आप काफ़ी सारा अच्छा स्कोर कर सकते हैं UP PGT Chemistry के लिए, क्योंकि आधा से ज़्यादा सिलेबस, यानी आप कह सकते हैं कि सेम मैक्सिमम सिलेबस कवर कर रहा है आपका ट्वेल्थ और ग्रेजुएशन। क्योंकि जो भी इलेक्ट्रोफाइल न्यूक्लियोफाइल का क्वेश्चन है पहला ही देख लीजिए, आप इसको क्या किए होंगे, पढ़े होंगे, इंटर में भी पढ़े हैं और ग्रेजुएशन में भी आपको मिलता है। Next heat exchange of constant volume, ये भी आपको मिलता है, इंटर में भी ये पढ़ा होगा आपने और ग्रेजुएशन में भी पढ़ा होगा। Orthophosphoric acid, paraphosphoric acid, ये सब आपने ट्वेल्थ में भी पढ़ा है। ट्वेल्थ की केमिस्ट्री में आप उठा के देखेंगे जहाँ पे फास्फोरस की रिएक्शंस हैं, फिफ्टीन ग्रुप के एलिमेंट की स्टडी आप करेंगे, वहाँ पे आपको आर्थोफास्फोरिक एसिड की बेसिसिटी के बारे में बताया गया है। तो ये सब क्वेश्चन काफ़ी इजी हैं, बस आपको उसको थोड़ा सा मॉडिफाई करना है, आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन की ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करना है UP PGT एग्जाम के लिए। अब यहीं पे देखिए salicylic acid react with acetic anhydride to form of the following. तो ये क्वेश्चन आपका ग्रेजुएशन में भी है, कहीं कहीं आपको इंटर में भी मिल जाएगा सिलेबस में। स्टेबल कार्बोनियम आयन की स्टेबिलिटी आप देखेंगे तो ये भी आपको इंटर और ग्रेजुएशन में मिल जाएगा। ये आईयूपीएसी नॉमेनक्लेचर आपको ग्रेजुएशन में भी, ग्रेजुएशन में ही मिलेगा। स्पायरो कंपाउंड्स का नॉमेनक्लेचर कैसे किया जाता है, one one zero butane, zero one one, ये सब क्या होता है। अब आने वाले नेक्स्ट वीडियो में हम आपको ट्वेंटी के आगे वाले क्वेश्चन बताएंगे कि कैसे सारे क्वेश्चन। तो एक बार हम आपको पूरा पेपर्स दिखाएं।